हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो ए 24 नॉलेजे ओफिशल यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पावर गेट कॉर्परेशन ओफ इंडिया लिमिटेड पीजी सी इल की नियू रिकुर्मेंट नॉटिफिकेशन के फॉर्म फिलप के बारे में तो फ्रेंट्स य आपका होने वाला है इससे रेलेटेड जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी जौपरास्ता.com पर वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं अगर आप अलिजीबल है अपलाई करना चाहते हैं अपलाई आप कर सकते हैं तो यहाँ पर फैं अपलाई करने के लिए 25 मार 2021 से 15 अपरेल 2021 तक आप आविदन कर पाएंगे और अब यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्ले सब्सक्राइब शेयर और लाइक जरूर करें अब यहाँ पर ज या application ID यह सब आपकी details आपके application form या फिर आपके admit card को आप चेक करेंगे उस पर आपको मिल जाएगा यहाँ पर आपको example दिया गया है आप example के तौर पर आपको दिया गया है तो आपने registration number को और अपने application ID को आप फिल करेंगे यह बिलकुल सही होंगी तभी friends sir आप इस form को submit कर इसके बाद year of appearance में only 2021 का ही option आपको यहाँ पर मिलता है इसके बाद है देखिए name of the candidate यहाँ पर है mother name और यहाँ पर है father या husband name अब यहाँ पर friends आपको आपकी जो basic जानकारी है वो आपको यहाँ पर fill करनी होगी यह fill करने के बाद friends यहाँ पर आपने जो भी नाम दिया है इन से relation आपको बताना होगा father या husband का वो आप select कर लेंगे यहाँ पर है आपका DOB section तो आपकी जो भी date of birth है वो आप इस calendar के माध्यम से select कर सकते हैं इसके बाद आपका gender आपको select करना है अगर आप a service man है तो yes कर सकते हैं आपका service date कब से कब तक है वो आप बताएंगे नहीं तो आ आप की category है वो आप choose कर सकते हैं minority community जो आपको यहाँ पर दी गई है इन में से किसी भी आप category में आते हैं select कीजिए नहीं तो आप not applicable करेंगे dimensional का state कौन सा है आपका तो वो state आप यहाँ पर mention कर सकते हैं इसके बाद nationality आपको select करनी होगी अगर आप यहाँ पर victim है दंगो के तो आप यहाँ नो कर सकते हैं जम्मु एन काश्मीर के निवासी है आप इस time को दरान तो आप यहाँ नो कर सकते हैं marital status आपका क्या है वो यहाँ पर no कर सकते हैं इसके बाद अगर आप internal candidate है तो आपको यहाँ पर yes करना होगा और अपना employee number और आपका reason है वो आपको select करना है नहीं है तो आप इसमें भी no कर सकते हैं नीचे है आपका mailing address तो यहाँ पर देखिए आपको address पूरा आपका जो भी है address line 1 आपका कोई landmark है आपका nearest railway station क्या है तो देखिए पूरा address आपको यहाँ पर लिखना होगा यह लिखने के बाद fans यहाँ पर आपको आपकी जो city है वो mention करनी है आपका district आपको mention करना है आपके state के निवासी है तो अपना जो state है वो आप इस list से select कर सकते हैं आपका pin को number आप यहाँ फिल हैं आपकी active and valid mail ID आप दो बार फिल करेंगे और आपकी कोई भी अगर आपके पास extra alternative email ID है वो आप जनकरी दे सकते हैं तो यह section आपके contact details का रहेगा नीचे है qualification section सबसे पहले qualification में BE, BTEC, BSC, Engineering क्या आपने pass out किया हुआ है percentage of marks आपके क्या है तो यहाँ पर आपको 2 decimal तक लिखना होगा तो आपके according जो भी आपकी percentage है वो आप फिल कर सकते हैं discipline select करेंगे division यहां से आप select कर सकते हैं इसके पास CGPA है तो आपका duration of course तो आपने कब से कब तक यह course complete किया है तो आपके पास देखिए अगर starting की date नहीं है पर आपके पास यहाँ पर इसके जो last date है वो अगर आपक समय है तो अच्छी बात है आप उसके according जो भी आपका admission sleep है उसमें जो भी आपने admission लिया है उसके according update फिल कर देंगे यहाँ पर है date of result declaration है वो कब हुआ है तो आपको यहाँ पर date of declaration देना होगा आपके result का वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं mode of course आपका क्या है university कौन सी है तो पर fill करना होगा नीचे है add additional qualification अगर कोई भी आप यहाँ पर qualification add करना चाहे तो आप यहाँ पर add कर सकते हैं qualification को इसके बाद यहाँ पर है your bank account details तो यहाँ पर आपकी जो account details है bank हता जो होगा वो उसकी जानकरी आप देंगे सबसे पहले bank का नाम आपको देना है जैसे state bank of India है या पंजाब national bank है आप full form लिखना चाहे short लिखना चाहे वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं आपकी branch का नाम क्या है तो आपकी जो भी नाम of branch है name of the branch है वो आपकी bank की passbook पर मिल जाता है या फिर आप Google पर भी search कर सकते हैं branch की city कौन सी है वो आपको यहाँ पर mention करनी होगी मतलब कि city में आपकी branch है आपका account number क्या है bank का जो आपका account होता है उसमें friends एक bank का IFC code होता है उस IFC code को आपको देना होगा IFC code आपको friends आपकी passbook पर ही मिल जाएगा MICR code अगर available है तो आप यहाँ पर उसको भी दे सकते हैं यह सब जानकरी आपको आपकी passbook पर मिल जाती है अगर फिर employee है तो आप yes कीजिए नहीं है तो आप इसमें no कर सकते हैं नीचे है friends से यहाँ पर आपको relative अगर work करता है तो आप yes कर सकते हैं और उसके बाद employee है as a director है वो आप बताएंगे और उनकी जो details है वो आप यहाँ पर provide कर सकते हैं नहीं है simply आप no करेंगे यहाँ पर है upload section तो दे certificate है वो आप अप्लोड कर सकते हैं आपका passing certificate या last semester मार्शीट अब देखिए अगर आप pass out है तो आपका passing certificate अगर आप appearing candidate है तो फ्रेंच से यहाँ पर आपका last semester की जो मार्शीट आपके पास available है वो आप यहाँ पर upload कर सकते हैं यह सब PDF format में होंगा AWS से अगरा form को fill कर रहे हैं या फिर cast से आप fill कर रहे हैं SCST से या OBC से तो आपको card certificate अप्लोड करना होगा और gate 2021 का admit card भी आपको यहाँ पर upload करना होगा यह सब आपके PDF format में है size आपको यहाँ पर दिया गया है इसी size में आपको upload करना होगा सिर्फ photograph and signature ही आपके JPG format में आएं करते हैं तो फ्रेंसे document अप्लोड करने के बार आप चाहें तो view कर सकते हैं कि यह upload हुए है या नहीं हुए है इसके बार आप यहा से इसको declare करेंगे declare करने के बाद fans आपको नीचे मिलता है submit application का आप यहां से submit कर सकते हैं और submit करने से पहले चाहें तो details को verify कर सकते हैं और उसके बाद ही आप यहां पर submit application वाले option पर click कर देंगे इसके बाद fans आपको आपका registration number है वो आपको मिल जाएगा साथ में आपको download application form का option भी मिल जाएगा अगर आपको यहां पर payment लगता है तो आपको सबसे पहले login करना होगा आपकी register mail ID और registration number के थुरू जो कि आपको अभी थोड़ी देर पहले मिला होगा आप उसे note down कर सकते हैं और इसके बाद इस capture code को fill करके आप login कर लेंगे इसके बाद fans आपके सामने dashboard open हो जाएगा और यहां पर आपको pay online का option मिलेगा आप इस option पर click करेंगे click करने के बाद fans यहां पर रेखे credit card, debit card या net banking तीन option का आप use करेंगे इन तीन option के use से ही अपने payment को आप confirm कर सकते हैं तो अपने card details को fill कीजिए और उसके बाद make payment पर click कीजिए और जैसे ही आपका payment verify होगा आप अपना final print out निकाल पाएंगे payment नहीं लगता है तो directly आपको आपके download application का option मिल जाएगा और उसके बाद आपके application form है उसे आप download कर सकते हैं यहाँ पर फैंसे जो यह process है उसके बारे मैंने आपको जानकारी provide कर दी है जो कि requirement है आपके 80 post के लिए जो कि gate 221 के थुरू होने वाला है और इसके लिए फैंसे link आपको apply का login का सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा इसके official website पर और साथ में jobrasta.com पर भी link मैंने आपको provide किया हुआ है अगर आप eligible है apply करना चाहते हैं apply कर सकते हैं अगर आपको हमारा यह video पसंद आया है तो like, subscribe जरू कीजिए और बागी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ देखते रही हमारा YouTube channel and last thanks for watching